Rakt chandan कल्याणी गुनगुनाती हुई गाती है। अब मत जाना तुम दूर दूर, उठ रही है पश्चिम में धूर, उठ रही है पश्चिम में धूर, उठ रही है पश्चिम में धूर। बलकरण चाकू तेज करते हुए।
यह तुम क्या गुनगुना रही हो माँ? इस पत्थर पर मेरा चाकू तेज नहीं हो रहा है।
क्या तेरा चाकू भी मेरा गाना सुन रहा है? पास आकर मोढ़े पर बैठते हुए। पर आज चाकू तेज करने की तुझे क्या सूझी? आज तो तेरी वर्षगांठ है।
वर्षगांठ? मेरी वर्षगांठ पर तो हथियारों की पूजा होनी चाहिए माँ, पूजा। हाँ तो माँ, क्या वह वर्षगांठ वैसी ही होगी जैसी पिछले साल हुई थी?
चाकू रोक देता है। हाँ बिल्कुल वैसी ही। इस वर्षगांठ पर तू पूरे बारह वर्ष का हो जाएगा। बेटा, मैं तो आशीर्वाद देती हूँ कि इसी तरह तेरी बहुत सी वर्षगांठ मनाई जाए। तू दिन दूना, रात चौगुना बढ़े।
इसीलिए तू गाना गा रही थी।
फिर चाकू तेज करता है।
माँ, कैसा है वह गाना?
डर का गाना है। अब तो वह जमाना बीत गया। बहुत बरस हुए जब महमूद गजनवी आया था।
अच्छा।
कहते हैं वह गजनी से आया था। उसने सोमनाथ का मंदिर तोड़ा और बहुत से आदमियों का खून बहाया। फिर बहुत सा धन लेकर वह यहाँ से चला गया। बेटा, आज तो तेरी वर्षगांठ है।
तो सब कुछ भूल जाओ माँ, बतलाओ आज वर्षगांठ में क्या करोगी?
क्या करूँगी? अपने प्यारे बेटे को नहलाऊँगी, चंदन लगाऊँगी, फूलों की माला पहनाऊँगी। फिर आज मैंने तेरे लिए बहुत अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बनाई हैं। देख, उस कोने में रखी हुई है। मिठाइयों के साथ खीर खिलाऊँगी, तुझे आशीर्वाद दूँगी। बस दूध भर आ जाए। खीर बनने में देर ही क्या लगती है? पानी उबल ही रहा है।
अभी दूध नहीं आया?
सूरज चढ़ आया, तभी तक सुजान दूध लाया ही नहीं। जाने क्यों नहीं लाया?
मैं ले आऊँ?
सुजान आता होगा बेटा, तू कहाँ जाएगा?
नहीं, मैं ले आता हूँ।
शीघ्रता से प्रस्थान। कल्याणी बलकरण के जाने की दिशा की ओर देखती हुई। मेरा भोला बच्चा बलकरण अभी से कैसी बातें करता है? संतोष से, बलकरण, मेरा बेटा। फिर अंगीठी के पास आकर आग ठीक करती है। थोड़ी देर तक स्तब्धता रहती है। फिर भयानक शोर और भगदड़। कल्याणी झिझक कर खिड़की से बाहर देखने लगती है। हिंदू ग्रामीण घबराए हुए स्वर में।
तुरक आ गया, तुरक आ गया, भागो भागो, तुरक आ गया।
कल्याणी आगे बढ़कर दृढ़ता से, पागल हो गए हो क्या? तुरक कहाँ से आ गया? दूसरे ग्रामीण का प्रवेश, मुसलमान ग्रामीण।
बहन, भाग चलो, जल्दी जल्दी। वह तैमूर आ गया। मैंने अपनी आँखों से देखा है, लूटते हुए आ रहे हैं वे लोग। हम लोग मरे। चलो बहन।
कल्याणी, अरे कैसा तैमूर? कहाँ का तैमूर? मुसलमान ग्रामीण नेपथ्य में देखते हुए।
तुम नहीं चलोगी? वह आया वह आया।
फिर भगदड़ की आवाज़, चीख और पुकार, तीसरे ग्रामीण का प्रवेश, तीसरा हिंदू ग्रामीण।
बहन कल्याणी, सब कुछ छोड़कर जल्दी से भागो, तभी जान बचेगी। जंगल में छिप जाओ, नहीं तो घर के तलघर में ही चलो। चलो मेरे साथ, समय नहीं है।
कल्याणी घबराहट से, बलकरण, मेरा बलकरण तो अभी नहीं आया, उसे छोड़कर मैं कहीं भी नहीं जाऊँगी। तीसरा ग्रामीण।
कहाँ गया बलकरण?
कल्याणी घबराहट से, वह वह दूध लेने गया है सुजान के घर। तीसरा ग्रामीण।
सुजान के घर? तब उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। सुजान का घर खास रास्ते से हटकर दूर कोने में है। वे लोग सीधे रास्ते ही चले आ रहे हैं। तुम तलघर में छिप जाओ।
तीन सैनिक घर में घुस आते हैं, उनके हाथों में तलवार है, वे घर के सामान को तोड़ते फोड़ते जाते हैं। ज़फ़र।
कोई नहीं, कमबख्त सब भाग गए।
पहला।
तख्त के नीचे भी कोई नहीं है। मुबारक, इस वक्त आदमियों को कत्ल करने का हमारा उतना मकसद नहीं है जितना सोना चांदी लूटने का है। इस घर में देखो कहीं है।
देखते हुए।
नहीं, कुछ नहीं है सरदार, मामूली सी झोपड़ी है, इस पे सोना चांदी कहाँ?
अली बेग।
कुछ बर्तन मालूम होते हैं सरदार।
बर्तनों के पास जाकर उन्हें खोलता है।
सरदार, यह है।
अली बेग के पास आकर
सरदार, बढ़िया खाना, तरह तरह की मिठाइयाँ, ओह, बिल्कुल ताजा गरम।
छूकर, हाथ से छूकर
हाँ, गरम मिठाइयाँ हैं। लो, तुम लोग भी तो भूखे होगे। सरदार, नोश फरमाई, मैं तो ज़रूर खाऊँगा। लो, तुम भी लो।
मुबारक को देता है। वह प्रसन्न होकर लेता है।
अच्छी मिठाइयाँ हैं। लो अली बेग, तुम भी लो।
नेपथ्य से तीव्र आवाज़ से
चुप रहो कमबख्त हो।
तैमूर लंग का प्रवेश। वह लंगड़ाता हुआ आगे बढ़ता है। उसे देखते ही सब चौंक पड़ते हैं। मिठाइयाँ ज़मीन पर फेंक कर फौजी ढंग से तन कर खड़े हो जाते हैं। सन्नाटा छा जाता है। तैमूर लंग बारी बारी से तीनों को घूरता हुआ आगे बढ़ता है। तैमूर तीव्र स्वर में,
मैंने अफ़गानिस्तान के बाद हिंदुस्तान की ओर रुख इसलिए नहीं किया था कि मेरे सिपाही दौलत लूटने के बदले खाना ढूंढते फिरे। मैंने क्या हुक्म दिया था सरदार?
सैनिक ढंग से।
बुलंद इकबाल ने हुक्म फरमाया था कि आज शाम तक अमरकोट पहुँच जाना है। माफ़ कर दीजिए हुजूर। हरगिज नहीं। गाजी तैमूर कसूर को माफ़ करना नहीं जानता।
सरदार, तुमने जो गलती की है, उसकी सजा तुम्हें मिलेगी। जाओ, शाम तक अमरकोट पहुँचने का मेरा हुक्म पूरा करो।
तीव्रता से।
जाओ।
तीनों सैनिकों का शीघ्रता से प्रस्थान और बलकरण का दूध लिए हुए प्रवेश। बलकरण पुकारते हुए।
माँ माँ, मैं यह दूध ले आया।
तैमूर चौंक कर।
दूध?
बलकरण उजाड़ घर को देखकर चौंकते हुए।
यह सब क्या?
तैमूर को देखकर
है? तुम कौन?
पुकारता है।
माँ माँ!
कुछ उत्तर न पाकर
मेरी माँ कहाँ है?
तैमूर गौर से बलकरण को देखता है।
इस तरह मेरे घर में घुस आने वाले तुम कौन हो?
तैमूर ज़ोर से
खामोश! गाजी तैमूर से ये नाचीज सवाल करता है कि तुम कौन हो? कमबख्त! अगर बात पूछने का तमीज नहीं है तो खामोश रहो, लेकिन ठहर, वह दूध इधर ला। इस वक्त खुदा ने मेरे लिए भेजा है।
यह दूध यह मेरी वर्षगांठ के लिए है।
साफ़ जबान में बात कर, जो समझ में आए। सामने दूध हाजिर कर।
बलकरण से छीनकर ज़ोर से अट्टहास करता है।
<laughs> दूध मेरा है कि नहीं? अब तुझे इस तलवार से काट दूँ।
बलकरण हिचकते हुए
क्या क्या तुम मेरा खून बहाना चाहते हो? मेरी माँ यही कहती थी।
तू बड़ा निडर मालूम होता है। सामने आ, मेरी तलवार से कटने का फक्र हासिल कर।
मेरे पास सिर्फ़ एक चाकू है, मेरे हाथ में भी तलवार दो।
वाह तो मुझसे दो हाथ लड़ने का हौसला भी रखता है। अच्छा पहले मैं दूध पीऊँगा, गला सूख रहा है।
तख्त पर तलवार रखकर दोनों हाथों से दूध का बर्तन मुँह में उलट देता है। बलकरण दौड़कर तैमूर की तलवार उठा लेता है। तैमूर सहसा।
मेरी तलवार?
तुम्हारी तलवार अब मेरे हाथ में है, अब तुम मुझसे लड़ सकते हो, सामने आओ।
तैमूर दोहराकर
सामने आओ। शाबाश, लेकिन मेरी तलवार तुमसे संभल नहीं सकेगी। बच्चे, इधर ला।
जैसे दूध छीन लिया था, वैसे ही तलवार भी छीन लो।
तो अब तुझे ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रखूँगा।
पैंतरा बदलकर तलवार छीन लेता है।
ये मेरी तलवार।
छीन ली, लेकिन यह बहादुरी नहीं है, मेरे पास चाकू है, उसी से लड़ूँगा।
चाकू से लड़ेगा? चाकू से?
अट्टहास करता है।
<laughs>
हाँ थोड़ी देर पहले मैंने इसे तेज किया है, देखो, यह कितना तेज है। मेरी अंगुली से खून निकाल सकता है।
अंगुली में चुभोकर खून की बूंदें दिखलाता है।
शाबाश, तैमूर के दिल में रहम नहीं है, लेकिन तेरी बातें सुनकर मैं तेरी जान बख्शता हूँ और तेरी एक मुराद पूरी कर सकता हूँ।
मुझे कुछ नहीं चाहिए।
नहीं, तू मेरा छोटा सा बहादुर दोस्त है, चाकू वाला, और इस हैसियत से तेरा मुझ पर हक है।
तो मेरी माँ कहाँ है?
मैं नहीं जानता, मेरे सिपाहियों ने तेरी माँ का कत्ल भी ना किया होगा। उनकी तलवारों पर खून का एक भी धब्बा नहीं था।
आप मेरी मुराद पूरी करोगे तो फिर आपसे मैं यही चाहता हूँ कि आप हमारे गाँव से बाहर चले जाएँ।
मंजूर, मैं दूसरे गाँव जाऊँगा, अपने छोटे बहादुर दोस्त की मुराद पूरी करूँगा। तेरा दूध और चाकू मुझे हमेशा याद रहेगा। तैमूर खूंखार है, लेकिन बहादुरी को सलाम करता है। बहादुर बच्चे को तैमूर का सलाम।
फौजी ढंग से सलाम करता है। शीघ्रता से प्रस्थान। बलकरण उसके जाने की दिशा में देखता हुआ।
तैमूर बहादुरी को सलाम करता है।
शीघ्रता से कल्याणी का प्रवेश। वह अति शीघ्रता से बलकरण को हृदय से लगा लेती है। कल्याणी, बेटा बेटा बलकरण, सिसकने लगती है।
माँ, तू रोती क्यों है? तू कहाँ थी?
बेटा, तैमूर के सिपाही आए थे। उनसे बचाने के लिए ठाकुर दादा मुझे तलघर में खींच ले गए थे। तुझे तो कुछ नहीं हुआ बेटा, कहीं चोट तो नहीं आई, देखो। गौर से बलकरण के शरीर को देखती है, चीख कर, ओह, यह खून!
उसने नहीं निकाला, मैंने ही अंगुली चीर कर गिराया है।
कल्याणी घबराकर, तेरी अंगुली से खून तो अभी तक निकल रहा है बेटा।
उसकी कोई चिंता नहीं है माँ। तैमूर कहता था, तेरा चाकू मेरी तलवार से भी तेज निकला।
क्या तूने चाकू से उस पर वार किया था?
नहीं माँ, मैं तो लड़ना चाहता था, पर वही मीठी मीठी बातें करने लगा। तैमूर खूंखार है, लेकिन बहादुरी को सलाम करता है। बहादुर बच्चे को तैमूर का सलाम।
फौजी ढंग से सलाम करता है, तेरी उम्र दिन दूनी रात चौगुनी हो। भगवान का हज़ार हज़ार धन्यवाद है कि उसने मेरे बच्चे की तैमूर से रक्षा की।
यह सब तेरा आशीर्वाद है माँ।
हाँ बेटा, आज तेरी वर्षगांठ है ना? चारों तरफ़ देखकर तुरक के सिपाहियों ने सारा घर तोड़ फोड़ डाला। तेरे लिए मैंने कितनी अच्छी मिठाइयाँ बनाई थीं, सब नष्ट हो गईं। अब तेरी वर्षगांठ कैसे मनाऊं?
अपना आशीर्वाद भर दे माँ। और
और क्या?
और तू चंदन लगाने के लिए कहती थी ना, मेरी अंगुली से खून का रक्त चंदन बना ले।
धन्य मेरे लाल, हृदय से लगाती है। घर घर में ऐसे लाल हों, पर्दा गिरता है।